बहुत टाइम पहले ही इस पे वीडियो बना देता, बट मैंने सोचा कि कोई नहीं, सुधर जाएगी सुधर जाएगी सुधर जाएगी, बट ना, ऐसे लोगों के सर पे जू रेंगने नहीं वाली। तो अब पायल जी आप बस करिए। वो जो आप थंबनेल में अपनी शक्ल लगा के मेरे बारे में बात करना बंद करो वो वाली शक्ल लगाती है ना, वो एक्चुअली में अब तुम्हें बोलने की जरूरत है, बंद करो पायल, बंद करो। सीरियस।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों अपनी आज की इस वीडियो में मैं आप सब लोगों के सामने ये चीज़ एक्सेप्ट कर रही हूँ कि दोस्तों मैं हार चुकी हूँ। यस गाइस, जो मेरी लड़ाई थी कुछ बड़े YouTubers के खिलाफ, उस लड़ाई में मैं हार चुकी हूँ और जितने भी बड़े YouTubers थे वो सारे के सारे जीत चुके हैं और अपनी हार एक्सेप्ट कर रही हूँ मैं। और इसलिए अब मैं किसी के अगेंस्ट कुछ नहीं बोलूँगी क्योंकि मुझे बार बार अपना नुकसान नहीं करवाना है। पहले ही मैं अपनी एक वीडियो डिलीट करवा के बैठ चुकी हूँ इन लोगों की वजह से। अब मैं नहीं चाहती कि मेरा चैनल भी उड़ जाए, इसलिए मैं अपनी हार खुद से एक्सेप्ट कर रही हूँ और मैं खुद से ये चीज़ें छोड़ दूंगी एंड किसी के खिलाफ मैं कुछ नहीं बोलूंगी क्योंकि कोई फायदा नहीं है ना यार। लोग तो उल्टा मुझे ही सुना रहे हैं, सारे के सारे लोग मुझे बोल रहे हैं कि Payal Zone तुम अपने व्यूज के लिए बड़े YouTubers को टारगेट कर रही हो।
मैं किसी को डिफेम थोड़ी ना करती हूँ, मैं तो कुछ भी बकवास करती हूँ बस व्यूज के लिए। किसी ने मेरे पे एसिड फेंक दिया, किसी ने मेरा घर जला दिया, किसी ने मेरी लात काट दिया है, ये तो मैं बस कुछ भी बकवास बोलती हूँ जस्ट फॉर व्यूज। अरे कितना गिर चुके हैं लोग यार। एंड तुम
मेरे को तो नहीं लगता मैंने बड़े YouTubers को टारगेट किया है। बहुत सारे बड़े बड़े YouTubers हैं जो इतने अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, लोगों को पढ़ा रहे हैं, कुछ शिक्षा दे रहे हैं, कुछ सिखा रहे हैं सोसाइटी को, उनके खिलाफ मैंने कभी वीडियो नहीं बनाई। जैसे आप देख लीजिए फिजिक्स वाला, जैसे आप देख लीजिए जो यूट्यूब चैनल्स पढ़ाई वाले खुले हुए हैं, जैसे let's learn, अमन दत्तरवाल, कितने सारे चैनल्स हैं, खान सर, इनके खिलाफ मैं कभी कुछ नहीं बोलती हूँ क्योंकि यार ये पढ़ा रहे हैं, अपनी ऑडियंस को कुछ शिक्षा दे रहे हैं, तो मैं कभी इनके खिलाफ वीडियो नहीं बनाती हूँ। ये भी पॉपुलर YouTubers हैं, इनके खिलाफ वीडियो बना के मुझे व्यूज मिल जाएंगे, बट मेरे को ऐसे व्यूज नहीं चाहिए जो फालतू में मैं लूँ किसी के नाम के यूज करके, ऐसा मेरे को नहीं चाहिए। मैं हमेशा ऐसे फालतू YouTubers को टारगेट करके वीडियो बनाती हूँ जिनमें कोई टैलेंट नहीं है, बट वो दुनिया भर के व्यूज छापे जा रहे हैं, दुनिया भर का लोगों का सपोर्ट उनको मिल रहा है फॉर नो रीजन। मुझे तो रीजन नहीं समझ में आता कि ये क्यों लोग इनको इतना आगे बढ़ा रहे हैं बेवजह, क्योंकि इनके कंटेंट से जो ये वीडियोस बना रहे हैं उससे सोसाइटी का कोई फायदा नहीं है। जैसे आप कैरी मिनाटी को देख लो, मैंने कैरी मिनाटी के खिलाफ रोस्ट एक्सपोज वीडियो बनाई है, वो मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि मुझे नहीं समझ आता कैरी मिनाटी क्या सिखा रहे हैं समाज में, क्या सिखा रहे हैं मुझे बता दो, गालियां देना सिखा रहे हैं क्या?
क्यूट सी स्वीट सी गाली दो जो सुनकर मुझे अच्छा लगे और खुशी मिले और मेरे फेस पे स्माइल भी आ जाए। एंड यस, ये गाली ही होनी चाहिए, कुछ और नहीं। वही तो मैं भी कह रहा हूँ, भोसड़ी के राहुल इतना सुंदर आदमी है ना, तू इतना सुंदर आदमी है ना, कसम से मैं बता रहा हूँ, अच्छे अच्छों की गांड शर्म आ जाती है तेरी शक्ल के सामने। क्या बताऊं मैं तेरे को, कमाल का आदमी है यार तू, कमाल का आदमी है, कमाल का आदमी है। तेरी दुनिया से गोल तेरे निप्पल है बहनचोद।
और यही सीख के बच्चे इतना ज्यादा आजकल आप देख लीजिए छोटे छोटे बच्चों को गालियां आ रही है कैरी मिनाटी की वीडियो देख के। इसलिए मैंने कैरी मिनाटी के अगेंस्ट वीडियो बनाई। मैंने बीबी की वाइन्स के खिलाफ वीडियो बनाई, उनको एक्सपोज किया, क्योंकि बीबी की वाइन्स से क्या सीखने को मिल रहा है उनकी वीडियो से, मुझे तो लगता कुछ सिखा रहे हैं वो, मुझे लगता है बस डबल मीनिंग जो गंदी गंदी बातें होती है वो सीखने को मिलती है उनकी वीडियो से, अदरवाइज कुछ सीखने को नहीं मिलता है।
यार केक काटो।
Wait a second, I have got the candles.
69? अरे ये तो अभी 22 साल का हुआ है।
मेरा फेवरेट कमरे का नंबर।
केक तो काट,
फूक तो मार।
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear बेटा।
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Hutiya, happy birthday to you.
इसके अलावा मैंने triggered insaan and Sourav Joshi flying beast वगैरह पे वीडियो बनाई, क्योंकि मुझे समझ नहीं आता है कि वो अपनी डेली लाइफ दिखा के कुछ ऑडियंस को क्या सिखा रहे हैं, क्या समझा रहे हैं, मुझे नहीं समझ आता है। उनकी लाइफ के वो 10-10 मिनट की व्लॉग्स बना के, 12-12 मिनट की व्लॉग बना के डाल रहे हैं, किसी को कुछ सीखने को मिल रहा है? आप मुझे बताएं। Sourav Joshi का आप लोग व्लॉग देखते हैं, वो डेली 8 बजे व्लॉग अपलोड कर देते हैं बेफालतू में। उनके व्लॉग बच्चे इतना देख रहे हैं, लोग इतना देख रहे हैं, उनके व्लॉग से आपको आज तक कुछ सीखने को मिला है? मुझे बताइए आप।
तो अब हम करेंगे खिचड़ी पार्टी, क्योंकि मम्मी तो घर में है नहीं, तो सबसे इजी चीज़ यही बन सकती है।
यार ये मारते क्यों है मेरे को?
कब मार दिया तेरे को?
मारा मेरे को।
क्यों, क्यों फालतू बोल रहा है?
बोलूंगा दिक्कत आपकी। सॉरी। मैं मारूंगा।
गाइस उनकी लड़ाई हो रही है, मैं आपको दिखा नहीं सकता बिकॉज कॉपीराइट पड़ जाता है। तो मैं, तुम एक काम करो, तुम पास ही मत आओ, तुम दूर रहो एक दूसरे से। तुम एक दूसरे से ओए, गिर गई।
लात मारी है, लात
ऐसे मजाक मत किया कर यार।
क्या है?
कुछ नहीं सीखने को मिलता ना, कुछ हंसी आती है, चलो एंटरटेनमेंट हो रहा वो अलग बात है, हंसी आ रही है उनके ब्लॉग्स देख के, ऐसा भी उनके ब्लॉग्स में कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, बट फिर भी उनके इतने व्यूज आ रहे हैं, लोगों को, लोग उनको इतना सपोर्ट कर रहे हैं। पता नहीं इस चीज़ का विरोध करने के लिए मैंने वीडियो बनाई कि इतने सारे डिजर्विंग चैनल है जो आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, कुछ सिखा रहे हैं, उनके सौ सौ दो सौ दो सौ व्यूज आ रहे हैं, उससे ज़्यादा बढ़ नहीं रहे हैं क्योंकि लोग उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लोग ऐसे फालतू क्रिएटर्स को सपोर्ट कर रहे हैं और ऐसे फालतू क्रिएटर्स आगे बढ़े जा रहे हैं। तो इस चीज़ का विरोध करने के लिए मैंने वीडियो बनाई, लेकिन मेरी वीडियोस किसी को समझ नहीं आई, उल्टे सारे मेरे ऊपर चढ़ गए और मेरे को बोलने लग गए कि तुम तो व्यूज़ के लिए कर रही हो, व्यूज़ के लिए इन सबके पीछे पड़ी हो। मुझे शौक नहीं है इनके नाम से व्यूज़ लेने का, इनके खुद के चैनल पर इनके नाम से व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। सौरभ के व्यूज़ आते हैं, पीयूष के नाम से, फ्लाइंग बीस्ट के व्यूज आते हैं, उनकी जो बेटी है रस भरी उसके नाम से, इनके खुद के व्यूज नहीं आ रहे, मेरे को क्या दिलाएंगे ये व्यूज। लेकिन फिर भी मैंने वीडियो बनाई इनको एक्सपोज करने के लिए, बट कुछ फायदा नहीं हुआ, क्योंकि क्या फायदा यार, कुछ फायदा नहीं हुआ, मेरा ही नुकसान हुआ, सारे के सारे हेट मुझे मिली एंड सारी की सारी चीजें मेरे साथ हुई है। सो अब मैं हार मान चुकी हूँ एंड मैं चली जाऊंगी और किसी को कुछ नहीं बोलूंगी, क्योंकि मुझे शौक नहीं है अपना चैनल डिलीट करवा लेने का। पहले इन लोगों ने मिलकर मेरी वीडियो हटवा दी है और कोई ज़्यादा मेरे को शौक नहीं है फालतू में पंगे लेने का। और पंगे में ले लेती इन लोगों से अगर लोगों को मेरी बात समझ आती, जो नॉर्मल ऑडियंस हमारी वीडियो देखती है उन्हें भी मेरी बात समझ में आती नहीं है, वो लग, उन्हें मैं ही गलत लगती हूँ कि Payal Zone व्यूज़ के लिए ऐसा कर रही है। तो ठीक है यार, फिर मैं ही गलत हूँ और मैं ही चली जाती हूँ यूट्यूब छोड़ के, क्योंकि कोई फ़ायदा है नहीं बोलने का। मैं पहले ना हमेशा ये सोचती थी कि यार सब लोग बड़े YouTubers की इतनी चमचागिरी क्यों करते हैं, जितने भी छोटे छोटे YouTubers हैं, रोस्टर हैं, सारे के सारे बड़े YouTubers के, के को फॉलो कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे उनको मैसेज करते रहते हैं, तरह तरह की उनको बातें लिखते हैं, स्टोरीज में टैग करते हैं, उनके सपोर्ट में वीडियोस बनाते हैं, उनके ऊपर गाने निकाल देते हैं।
तो पहले मेरे को नहीं समझ आता था ये चीज़ें क्यों हो रही हैं, क्यों लोग इतना ज़्यादा पगलाए जा रहे हैं इन बड़े YouTubers के लिए। लेकिन फिर बाद में मुझे पता चला कि जितने भी छोटे छोटे YouTubers हैं, जितने भी रोस्टर हैं, वो सब चाहते हैं कि बड़े YouTubers हमारे साथ कोलैब कर लें, ठीक है, क्योंकि अगर कोलैब कर लेंगे, हमारे वीडियो में आ जाएंगे या हमें अपने चैनल पे बुला लेंगे तो हमारा ही फायदा है, उनकी ऑडियंस से हमें सपोर्ट मिलेगा, हमारे भी बहुत सारे फैंस बन जाएंगे इन लोगों की तरह, हमारे सब्सक्राइबर्स बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें ये छोटे मोटे रोस्टर्स करते रहते हैं और वीडियोज़ इनके सपोर्ट में बनाते हैं, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं है कि इनके खिलाफ कुछ चार बातें बोल दे। मैंने हिम्मत दिखाई थी और मेरी हिम्मत अब टूट चुकी है। कितनी हिम्मत दिखाऊँ मैं, मैंने बहुत हिम्मत दिखा ली, बहुत कुछ इनके खिलाफ बोला, बट कुछ फायदा हुआ नहीं। सो गाइज अब मेरी हिम्मत टूट चुकी है एंड अब मैं किसी के लिए कुछ नहीं बोलूंगी। इनफ इज इनफ, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है मेरे साथ क्या हुआ है। इनकी वीडियो बनाने के बाद से मुझे क्या क्या झेलना पड़ा है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इनकी वीडियो बनाने के बाद जो triggered insaan Sourav Joshi ने वीडियो बनाई, उसी के बाद तो मेरी वीडियो उड़ी मेरे चैनल की, तो सारा नुकसान तो मुझे झेलना पड़ा। इनकी इनकी थोड़ी वीडियो उड़ी, ये तो डेली डेली ब्लॉग बना रहे हैं, डेली डेली वीडियोस डाल रहे हैं, रोस्ट कर रहे हैं, सब लोगों को बेइज्जती कर रहे हैं सबकी, इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। सारा फर्क मुझे पड़ा है। तो अब मुझे अपना चैनल डिलीट नहीं करवाना, मुझे मेरा चैनल बचाना है, तो उसमें मैं कुछ और वीडियोस अपलोड करूंगी। एंड अभी भी यार मैं किसी की चमचागिरी तो अभी भी नहीं करूंगी, क्योंकि वो है नहीं बात मेरे अंदर कि मैं लोगों की चमचागिरी करके आगे बढ़ूं। I am not like that. So मैं किसी की चमचागिरी अभी भी नहीं करूंगी, मेरे को जो बोलना है मैं अभी भी बोलूंगी, बट हाँ थोड़ा सा बच के, क्योंकि ये लोग मेरा चैनल उड़वा देंगे एंड वो चीज़ मैं नहीं चाहती हूँ। सो गाइज बस इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आज आपको मेरी बात थोड़ी बहुत समझ आ गई हो। वैसे तो आपको मेरे को लगता नहीं कि नॉर्मल ऑडियंस को मेरी बात समझ आती है, बट स्टिल मैं प्रे करूंगी कि आपको मेरी बात थोड़ी बहुत समझ आई हो। एंड इस वीडियो को यहीं पे एंड करूंगी। एंड हाँ बस मैं हार मानती हूँ। Thank you.